Zero brokerage for lifetime. It sounds too good to be true, but then this is what the mStock broking firm is offering right now in India. पहले जैसे हम ट्रेड करते थे जो फुल फ्लैश सर्विस Brokers होते थे उनके पास, तो उसमें वो एक हेफ्टी ब्रोकरेज हमसे चार्ज करते थे because they used to charge on a percentage basis of the turnover. और फिर उसके बाद डिस्काउंट Brokers आए जिसमें कि हम ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर पे करने लगे। So it was of course a life saver. And अब एक ऐसा टाइम आ गया जहाँ पे हम zero rupees as brokerage पे करने वाले हैं and this is brought to us by mStock. So उसका जो प्लेटफॉर्म है उसको रिव्यू करते हैं, अकाउंट ओपनिंग चार्जेस क्या है वो सारी चीज़ें समझते हैं। So let's go ahead guys. So सबसे पहले हम mStock के होम पेज पे आ जाते हैं। ये mStock का होम पेज है, यू कैन सी ओवर ये mStock बाय मिराई एसेट। तो किसी भी ब्रोकर को हम सिलेक्ट करते हैं तो सबसे पहले उसकी जो ब्रांड वैल्यू है हम वो देखने की ट्राई करते हैं। तो हम इसमें जो About है उसके पेज पे चले जाते हैं और जब मैंने ये पेज रीड किया तो मैंने इसमें देखा कि काफ़ी कंट्रीज़ में उनकी ऑलरेडी प्रेजेंस है और सबसे जो ओल्डेस्ट प्रेजेंस मैं देख सकता हूँ वो लंदन यूके में है 1991 से। And then you can find many other countries over here listed जहाँ पे उनकी प्रेजेंस ऑलरेडी है। तो आई थिंक कि this is a brand which is not a new emerging brand, this is a old established brand. और इसकी प्राइसिंग की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो it is offering life time zero brokerage, no commission. So what is the catch? There is no catch ऐसा लिखा हुआ है। इसमें लिखा है no limit to number of orders, no prior brokerage commitment, no subscription attach, no expiry date, no date of expiry, no annual platform fees and no call and trade charges. का मतलब कि आप अनलिमिटेड ट्रेड्स ले सकते हैं Zero brokerage पे, कोई कैप लिमिट नहीं लगाई गई है कि इतनी नंबर ऑफ ट्रेड्स ही ले सकते हैं, या कोई कमिटमेंट नहीं है कि आपको मिनिमम इतने ट्रेड्स करने हैं तो आपको Zero brokerage का प्लान मिलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। And there is no expiry date, तो लाइफ टाइम ही है ऐसा ही हम बोल सकते हैं। एंड ओवर here जो नो हिडन चार्जेस है उसके बारे में समझ लेते हैं। तो इसमें ये पूरी डिटेल्स आपको मेंशन की गई है। जो ट्रांजैक्शन चार्जेस है, सेबी चार्जेस है, स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस है, वो तो सारी आपको हर ब्रोकरेज फर्म के वहाँ लगने वाली है, तो वो डायरेक्ट गवर्नमेंट के पास जाते हैं, इसलिए वो चार्जेस कोई ब्रोकर हमसे नहीं लेता है। पर जो ब्रोकर हमसे लेता है वो उनकी ब्रोकरेज चार्जेस होती है जो कि ज़ीरो है। एंड एक्चुअली तो उस ब्रोकरेज चार्जेस पे जीएसटी भी लगता है, और अगर आपकी ब्रोकरेज चार्जेस ही जीएसटी ज़ीरो है तो वो जीएसटी उसके ऊपर भी नहीं लगता है या ज़ीरो ही लगता है। So of course this is a win win situation. और इसमें जो कुछ प्लान्स है वो मैं आपको बता दूं। इसके जो अकाउंट ओपनिंग चार्जेस है दोस्तों वो है 999, ऑफकोर्स प्लस जीएसटी ही होएगा। सो, ये 999 हम जब पे करते हैं तो हमें ये प्लान मिलता है जिसमें कि हम zero brokerage for life time वाली स्कीम में ट्रेड कर सकते हैं। और ये 999 दोस्तों जो है वो वन टाइम फीस है, आपको दोबारा कभी नहीं देना है। और ये फीस देने के बाद आप वो वाले ब्रोकरेज प्लान में ऑप्ट इन हो जाते हो जिसमें कि zero brokerage for life time होता है। और जो दूसरा प्लान इनके पास है वो है 149। इसमें क्या होता है कि जैसे हम दूसरे ब्रोकरेज फर्म्स के यहाँ ऑलरेडी डिस्काउंट Brokers के यहाँ ट्रेड करते हैं, ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर ट्रेड पे पे करते हैं, तो वो एग्जैक्टली इसी तरीके से वर्क करता है ये 149 वाला प्लान। और डीमेट मेंटेनेंस चार्जेस दोस्तों, इसमें डीमेट मेंटेनेंस चार्जेस का ऐसा है कि वन ट्वेंटी रुपीज़ पर क्वार्टरली आपको पे करना पड़ता है as a demat maintenance charge. But then अगर आप वो चाहें तो उसको भी लाइफ टाइम फ्री कर सकते हैं। एडिशनली 999 प्लस जीएसटी अगर आप पे करते हैं तो टोटल ऐसा हम सोच सकते हैं कि 999 for the zero brokerage plan and nine nine For the zero life time maintenance charges. तो ये दो अगर आप पे करते हो तो उसके बाद आपको कभी कोई अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस या डीमेट मेंटेनेंस चार्जेस भी नहीं लगेगा और Zero Brokerage आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाएगा, which is of course it sounds very good. So दोस्तों ओवरऑल जो चार्जेस हैं वो तो of course it is mind blowing. अगर एक बार आप 999 पे करते हो तो वैसे जनरली इतना तो किसी एक गिवन मंथ में छोटा से छोटा ट्रेडर भी शायद ब्रोकरेज जनरेट कर देता है अपने प्लेटफॉर्म पे। और उस तरीके से अगर आप गिनोगे तो आपकी सेविंग्स ब्रोकरेज में काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि हम जो ट्रेड करते हैं और जो प्रॉफिट करते हैं उस प्रॉफिट का कुछ छोटा सा पार्ट जो ब्रोकरेजेस होती है उसमें चले जाता है। तो अगर वो आपका बचेगा तो of course any money saved is good only. तो अब हम इसके प्लेटफॉर्म में लॉगिन करते हैं और प्लेटफॉर्म कैसा है उसका रिव्यू करते हैं दोस्तों। ये प्लेटफॉर्म के अंदर मैं लॉगिन कर चुका हूँ और ये इसका होम पेज ही है जैसा दिख रहा है। तो इसमें आप देख सकते हो जो कि इंडाइसेस है वो आपको इधर सामने दिख जाएंगे, निफ्टी, सेंसेक्स, बैंक निफ्टी और एफ आई आई डी आई का जो दोस्तों डेटा मिलता है, ये जैसे येस्टरडे का डेटा है, तो वो आपको जैसे एन एस सी की साइट पे अगर जाके चेक करना पड़ता है तो इसमें आपको क्लियरली इधर ही दिख जाता है। इधर F I I D I I का जो नेट फ्लो है वो आपको देखने मिल जाएगा। और ग्लोबल इंडाइसेस भी सामने ही आपके सारे लिस्टेड हैं, जिसमें कि Dow Jones, Nasdaq, S M P, CAC, DAX, Hang Seng, सारी ग्लोबल इंडाइसेस आपको इधर सामने ही देखने मिल जाएंगी। सो ऑफकोर्स एक, आपको बहुत सारी दूसरी वेबसाइट्स पे जाके सारी चीज़ें चेक करने की ज़रूरत नहीं है। And then top gainers, losers की लिस्ट भी आपको इधर ही मिल जाएगी। जैसे ये लूजर्स है, ये गेनर्स है जो आज के हैं, आज के लूजर्स ये सारे इधर लिस्टेड हैं। और बाय वॉल्यूम, बाय वैल्यू हर चीज़ आपको इधर देखने मिल जाएगी। एंड then दूसरी जो चीज़ें हैं न्यूज़ सेक्शन है, जो नीचे अगर आप देख रहे हो दोस्तों, तो जैसे हम न्यूज़ के लिए मनी कंट्रोल या कोई दूसरी वेबसाइट्स पर कहीं ना कहीं सर्च करते हैं सुबह जब मार्केट ओपन होता है उससे पहले कि कोई न्यूज़ बेस शायद कुछ अच्छी हमें चीज़ दिख जाए तो कोई स्टॉक में कोई अपॉर्चुनिटी मिल रही हो, तो उस तरीके से आप शायद अगर न्यूज़ बेस काम करते हो या देखते हो न्यूज़ को, तो सारे न्यूज़ आपको इधर ही एक ही प्लेटफॉर्म पे एक ही जगह पे मिल जाएंगे। Every morning you can just log in and check the news also. So this is also one thing which is available over here जो मुझे अच्छी लगी। और फिर इधर वॉच लिस्ट पे चले जाते हैं दोस्तों, तो वॉच लिस्ट में आप देखोगे तो काफ़ी सारी वॉच लिस्ट के ऑप्शन है, 1 2 3 4 5 6 7 ऑफकोर्स 10 तक हैं। तो आप अपनी वॉच लिस्ट यहाँ पे सेट कर सकते हो। जैसे आप देखोगे तो इधर कुछ स्टॉक्स वॉच लिस्ट में ऑलरेडी एडेड है, जैसे रिलायंस है, विप्रो, आईटीसी है, तो उनका क्या प्राइस चल रहा है, क्या चेंजेस है, वो सारी आप चीज़ें देख सकते हो। और ये वॉच लिस्ट में से ही आप बाय सेल भी कर सकते हो। सपोज करते हैं मुझे अगर ये रिलायंस बाय करना है तो आप इधर देखोगे तो ये बाय का ऑप्शन आ रहा है, बाय दबा दूंगा और अपनी नंबर ऑफ क्वांटिटीज़ अगर मैं डाल दूंगा और एट मार्केट में कर दूंगा तो ऑफकोर्स it is like कि मार्केट ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और सीधा बाय दबाना है मुझे। ऑफकोर्स अभी तो मार्केट ही बंद है तो कहाँ से ऑर्डर प्लेस होएगा। तो ऑर्डर बुक में जाके आप ये भी देख सकते हो आपके जो प्रीवियस ऑर्डर्स हैं, और जैसे रिजेक्ट हुआ तो इधर ऑर्डर बुक में हमें दिखा रहा है जो पेंडिंग ऑर्डर्स होंगे वो इधर लिस्ट में आ जाएगा। और फिर इधर ऊपर पोजीशन का टैब है, तो पोजीशंस में ऑफकोर्स इधर पोजीशन अभी कोई है नहीं इसलिए दिखा नहीं रही है। जब पोजीशन कोई होएगी तो यहाँ पे वो भी आपको दिखेगी। एम टी एम टू एम जिसको हम मार्क टू मार्केट बोलते हैं वो इधर ऊपर दिखता है और बुक पी एन एल इधर दिखेगा, ओवरऑल पी एन एल आपको इधर दिखेगा। तो एक साथ सारी चीज़ें देखने मिल जाएंगी। फिर आप पोर्टफोलियो में जाके अपना पोर्टफोलियो भी देख सकते हैं। जैसे अभी आप इधर देखोगे तो ये दो तीन खाली ऐसे ही डेमो पर्पस के लिए कुछ चीज़ें अंदर एडेड है। सो, इधर आपको अपना पोर्टफोलियो भी दिखाएगा, जो भी कैश सेगमेंट में आपने इक्विटी के ट्रेड्स लेके आप होल्ड कर रहे होगे। एंड देन फंड्स में जाओगे तो आपको फंड्स भी दिखाएगा। ऑफकोर्स अभी फंड्स जीरो है क्योंकि कोई फंड्स ऐड नहीं किए गए हैं। एंड देन म्यूचुअल फंड्स अगर आपने कोई लिए हैं तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाएंगे। तो ओवरऑल प्लेटफॉर्म बहुत ही माइंड ब्लोइंग और अमेजिंग ही लग रहा है। जो उसका एक्चुअली जो कलर है वाइट बेस पे रखा हुआ है and it is minimal plus it is attractive. मुझे एक्चुअली पर्सनली वाइट बैकग्राउंड वाले प्लेटफॉर्म ज़्यादा पसंद है, तो मुझे तो अच्छा ही लग रहा है। जो एक चीज़ जो मैं ढूंढ रहा था मुझे नहीं दिखी वो है बास्केट ऑर्डर्स, क्योंकि अब मैं रिव्यू कर रहा हूँ तो मैं तो पूरा प्लेटफॉर्म अच्छे से देख रहा था, मुझे नहीं मिला है। हो सकता है कहीं हो तो मुझे नहीं मिला हो, मुझे पता नहीं चला तो अलग बात है, but then I could not find basket orders. And basket orders ऐसी चीज़ है कि अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हो या कोई ना कोई स्ट्रेटेजीज एग्जीक्यूट करते रहते हो तो बास्केट्स आप कंटिन्यूसली बनाते रहते हो, एंट्री एग्जिट्स के लिए भी बास्केट्स आप यूज़ करते हो। तो बास्केट ऑर्डर्स जो हम काफ़ी यूज़ करते हैं आजकल, सो बास्केट ऑर्डर्स एक मुझे इसमें ये नहीं दिखा, बट देन आई होप कि इन फ्यूचर बहुत ही जल्दी वो भी इस प्लेटफॉर्म में ऐड हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। तो फिलहाल मुझे बास्केट ऑर्डर्स नहीं लिखा, तो ये एक छोटी सी कमी खाली है प्लेटफॉर्म में दिखी, बाकी उसके सिवा प्लेटफॉर्म ओवरऑल बहुत ही अच्छा है। अगर आप बास्केट ऑर्डर यूज़ नहीं करते हो तो आपके लिए तो वो भी चीज़ नहीं है। सो प्लेटफॉर्म मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एंड देखो प्लेटफॉर्म तो सब अच्छा लगा, सबसे अच्छी बात क्या लगी, पैसा बच रहा है, Zero brokerage है। So of course it is a win win situation. So I think मेरा जो रिव्यू है पॉजिटिव है, मुझे प्लेटफॉर्म अच्छा लगा। एंड अगर आपको भी अपना अकाउंट ओपन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उसको क्लिक करके डायरेक्ट ही अकाउंट ओपन कर सकते हो, जिसमें कि 999 वाला जो प्लान है वो आप ऑप्ट करोगे तो ही आपका फायदा है, क्योंकि 149 वाला प्लान अगर आप ऑप्ट करने वाले हो तो ऑलरेडी आपके पास कोई ब्रोकर का अकाउंट होएगा जिसमें आप ऑलरेडी डिस्काउंट ब्रोकर को ट्वेंटी रुपीज़ पे करके पर ट्रेड ट्रेड कर ही रहे हो, तो आपको फ़ायदा नहीं होएगा। अगर आपको कुछ बेनिफिट लेना है ब्रोकरेज का, अगर आपके ट्रेड ज़्यादा है, क्योंकि बहुत लोग स्कैल्पिंग भी करते हैं और दिन में 10-20 ट्रेड भी ले लेते हैं, तो इन एक दिन में ही 200 से 500 रुपये ब्रोकरेज जनरेट कर लेते हैं कितने सारे लोग, कितने सारे ट्रेडर्स। तो उन लोग के लिए तो this is a very good platform, जिसमें कि रोज़ का अगर वो 500 भी बचता है और हम ऐसा कंसिडर कर लेते हैं कि महीने में 20 दिन भी अगर ट्रेड करते हैं तो ten thousand rupees you can save in a month if you are doing scalping और ज़्यादा ट्रेड्स कर रहे हो तो। तो अगर आप लोग को भी अकाउंट खोलना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको आप क्लिक करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो दोस्तों। तो आई होप ये वीडियो में मजा आएगा। जल्दी मिलेंगे दूसरे एक बहुत ही अच्छे वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए, अपने माता पिता का खास ध्यान रखिए, क्योंकि उनका आशीर्वाद आपके सिर पर बना रहेगा दोस्तों। तो जिंदगी में सफलता हर जगह बहुत ही आसानी से मिलेगी। टेक केयर, सी या।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.